अगर आप सरकारी नौकरी करना चाहते हैं इस वीडियो के अनतक बने रहेगा क्योंकि विश्व भूगो लेकर आसा टॉपिक है जो आपके सामान देरी के हम लोग क्लास के सुरुवात करते हैं और आप सभी साथ ही जित्तों इस वीडियो को लाइब देख रहा हैं फटा फट कॉपी कलम लेकर बैठ जाएगा जो भी महत्तपुर पॉइंट लगे उससे नोट डाउन करते चलेगा उसे नोट स्कुरूप में बनाते चलेगा क्योंकि रेस के घोड़े हमेशा रेस में अच्छे लगते हैं आपके सामने डिस्प्लेई पर प्रेस्टन दिखरा है ठीक है कहा इनवर्ति वर्शा वन पॉच्छा जाता है जल्ली बतहिये फटाबट आप लोग जल्ली फटाबट कु मेंड करेके निम्लिकित में कहां आयन वर्ती वर्षा वन पाए जाते हैं कांगो गंगा वांगो हो गाटी मरे डालें गाटी कहां पर देखे यहां पर इस प्रशने का उत्तर क्या होगा चल देली कोमेंट सीक्सिन में है इस प्रश्ण का राइट एंस्वर होगा कांगो घाटी क्यूंकि हम इसकी बिस्तरद बात्था करेंगे क्योंकि जब तक तोडेंगे नहीं तब तक छोडेंगे नहीं यहाँ पर कांगो घांटी डिगरी को दो बार कारती है मतलब यहां पर ध्यान देना चाहिए हम लोग जो कांगो नदी है जो जीरो डिगरी को दो बार कारती है मतलब कांगो नदी भूमत रेखा को एक प्रश्ण आपका तयार हो गया रेखा को दो बार कारती है यहां अफ्रिका महादीब का एक महत्पुन नदी है दूसरी बात याद रखेगा कि कांगो घाती में अयन वर्ती वर्सा वन पाये जाते हैं इसलिए इस प्रशने का जो शही बिकल्फ है वो ए है मरे डार्लिंग हाटी कहाँ परे जल्दी से कॉमेंट सेक्षन में देएगा और कॉमेंट करने के बाद देएगे प्रशने का सभी लोग जबाब दीजेगा जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं चाहे फेस्बूक पेच यूटूब पर जहां भी देख रहे हैं जल्दी ली कॉमेंट करिएगा ठीक है जी हाँ इस प्रशने का अगर सही उत्तर अगर देखा जाए कांगो घाटी कहाँ पर बताइएगा मरे डार्लिंग घाटी जी हाँ शातियो जल्दी ली फटापट करिएगा जितने भी साथ ही भी को लाइब देख रहे हैं सभी साथ ही फटापट करिए कैरबियन सागर में चीन सागर में अरब सागर में ठीक है चलिए यहाँ पर द्यान से देखते हैं हम लोग टार्नेटो बहुत ही प्रबल उस कड़बन दी चक्रवात है जो उड़ते हैं कैर्बियन सागर में, थीन सागर में, अरब सागर में या स्याम सागर में बहुत इंपॉर्टन प्रसने जल्दी सी वीडियो को शेयर करिएगा सबी लोग फटाफट जितना ज़्यादा हो से कि अपने वीडियो को शेयर करिएगा वीडियो की क्वाल्टी बढ़ा लिजएगा, पूरे यचिदी में आपको दिखाई देगा ठीक है, अब यहाँ पर ध्यान देते हैं कि जो ध्यान देना होगा आप सभी को कि इस प्रसन का जो सही विकल्प है वो कैर्बियन सागर होगा, माने यह इस प्रसन का सही जवाब, आई इस के बारे में और अधिक जानते हैं यहाँ पर उस कड़बंदी तुफान है, यह अस्टेलिया यह सही तराज अमेरिका की मिसिसीपी इलाकों में इस तुफान को हम टार्नेडो कहते हैं कहां पर ध्यान दीजेगा जो टार्नेडो है यह कहां पर तुफान अस्ट्रेलिया यहूए से के मिसिसिपी लाखे तक में इस तुफान को टार्नेडो कहा जाता है यह जल थल दोनों नोटपन होता है इसमें अस्थली हवाओं का जो देख होता है लगभक 325 किलो मीटर प्रती हावर्थ इसकी चाल होती है यह केर्बियन सागर उत्र इत्लांटिक और महा सागर उत्र इत्लांटिक महा सागर अंतरगत आता है कि ठीक है ठीक जल्दी से बताइए आप लो फटापट कॉमेंट करके हें यहां पे और चीज़ें आपको बताएंगे जो टाइफून यह परशांत माहा सागर उठने हौला तरफ़ा चीन सागरं में चलने वाली वकरांगर स्थ ट्बद्दाति तुफान है आपफून की बात किरी कि तोर टाइफून कहां चलता है प्रशांत महाशागर और यह चीन सागर में भी चलता है कि महाशागर में ठीक है चाहत इसकी स्कीन सॉट ले लिजेगा कि चलता है अगले परशनी की तरफ अगला पर सामने है धान सब लोग देखेगा दच्छड एसिया का सबसे बड़ा मरुस्थल क्या मोश्ट इन पॉर्टन परश्ट नहीं है कि दच्छड एसिया का सबसे बड़ा मरुस्थल कि जलिदी कोमेंट सेक्षन में जाएगा और कोमेंट करके बताइए सबी साथ है चितनली वीडियो को देख रहे हैं चाहिसे फेस्बूक पे चाहिए यूटूब पर जहां भी देख रहे हैं कि दच्छड एसिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है अटाकामा कोलोरेडो कालाहारी थार क्या होगा देखिए इस पशने का जो सही भी कल्फ होगा सभी लोग फटा-फट कमेंट करें वीडियो को शेयर करें पैसे नहीं लगते हैं बताइए चलिए आप ध्यान देना होगा कि अजिए इस पशने का जो शही उत्तर है वह क्या होगा आपका और थार का मरुस्थल जिया Exchange जो सही कल्फ होगा वह रहका थार का मरुस्थल इसके बारे हमने पहले च्जर्शा के लिए ठार का जो मरुस्थल है यह लगभग दो सो साथ कीमी इसक्वायर चित्रफल पर फैला हुआ है यह भारत और पाकिस्तान पर इस्तित है अगर अटाकामा की बात की जाए अटाकामा यह कहां पर है अपका चीली में है उत्तरी चीली में है और यह दच्छन अमेरिका महादीब का एक देश है ठीक है और कोलेरीडों की बात की जाए तो USA का है यह USA में है ये सिया में है तो इतना चीज जो था वो मैंने आप सभी को असपश्ट रूप से ब्याक्ठ्या करके बता दिया ठीक है समझे सब लोग आप लोग जितने लोग वीडियो को देख रहे हैं चैसे फेस्बूक के चैसे यूटूब पर जहां भी देख रहे हैं सबका कंसेप्ट कलियर हो गया क्या किसी के मन में अभी भी कोई डाउट है घ्र कोई डाउट हो तो जल्दी से कॉमेंट करके बताईएंगा कोई डाउट नहीं रहना जाहिए छी कि रेस के घोड़े हमेंसा रेस मच्छा लगते है अगला अगला सवाल तोड़ा धान देखिएगा तो की जड़े लंबी होती बहुती इंपॉर्टेंट परिच्छा में बार बार पूछा जाता है कि भाईया क्या ऐसा कारण है जली ली बताईए देखिए अगर ब्याख्या नहीं करेंगे तो प्रश्म पढ़ने का कोई मतलब कोई अ सबसे ज़्यादा जरूरी सबसे ज़्यादा महत्तपूर्ण है ठीक है देखिए भूमी का उच्छता पान जड़ों को लंबा होने के पस्राइट करता है जड़े पानी के तलास में लंबी हो जाती है भूमे पानी नहीं होता था है सक्त होकर जड़ पर दबाव जिसमें लं जल का अस्तर अतिधिक नीचे होने के कारण जल की खोज में जड़े जो होती हैं काफी नीचे तक जाती हैं इसलिए ऐसे पेड़ पव्दो को हम Zerophyte कहते हैं क्या कहते हैं जी रोफ़ाइट के नाम से जानते हैं क्या कहते हैं उसे जीरो फाइड कहते हैं यह काफी important और काफी महत्पूर्ण चीज है जो आपके परिच्छा में पूछा जाता है ठीक है चली इसलिए महत्पूर सर्जन नहीं होती हैं इनके पत्तियां भी छोटी होती हैं यह बात आप लोग भली भाती जानते रहिएगा चली बढ़ते हैं का और अगले प्रश्णी की तरफ चली वाई मंडल में ओजोन पर्थ है most important है जल्दी से comment section में जाएगो comment करके बताईएगा जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं चाए facebook पे चाए youtube पर उन सभी के लिए यह काफी महत्पूर्ण है बदेज लिली comment करके बदेज लिली फटापर comment करके यह वर्शा करती है पदूसर कम करती है यह वाई मंडल में जो ओजोन परत है यह परावेगनी केड़ों को पित्वी पर आने से रोकती है मतलब इस प्रश्ण का सही उत्तर जो है परावेगनी विक्रण पित्वी पर जीवन के रच्छा करती है अल्ट्रावालेट रेज को रोकने का काम करती है और यह वाई मंडल के समताप मंडल में किस मंडल में यह समताप मंडल में कहां पर है समताप मंडल में है ठीक है और यह अल्ट्रा वालेट डेज को असोसर कर लेती हैं लेकिन प्रदूसरों ने कारण ओजोन पर लगातार च्छय हो रहा है जो मानुक जीवन के लिए अच्छे नहीं है अस्ट्रिया इसका जोलन दुदारन जहां परावगिने के कारण सबसे अधिक चर्म रोगी अस्ट्रिया में स कई भर रिपेट किया इस प्रचने का उत्तर होगा भी सुक्र ग्रह होगा ठीक है सूक्र ग्रह की विस्यस्ता को बदाया है इसमें करवन डियाक्साइड क्यौत ज्याधा होती है जिस करण इस ग्रह को भोन का तारा 선श का तारा चंकीला ग्रह सुख्ववा प्रिचिवी की भगनी आधिनामों से जाना जाता प्रेसर कूकर वाला ग्रभी से कहते हैं। अगला सवाल आपके बीज उत्री गोलार्द में करक संक्रांती के समय 12 घंटे का दिन कभ होगा। जलीली कॉमेंट करेगा बढ़ेगा यह कोश्चन हमने बताया है। सभी लोग को जितने लोग इस वीडियो को लाइक देख रहे हैं। याद रहे हमेशा उत्री गोलार्द में 12 घंटे का दिन 12 घंटे का दिन वा रात तभी होगा जब सूर के किरने बिश्वत रेखा पर अर्थात जब यह 0 डिगरी पर सीधी पड़ेंगी। एकदम रट लीजेगा जान लीजेगा बारे घंटे का दिन वा रात तभी होगी। अगर करक रेखा पर पड़ेगा तो 13 घंटे 20 मिनट का दिन होगा और 10 घंटे 40 मिनट की रात होगी। यह बात आप लोग जान लीजेगा सभी के लिए यह काफी महत्तपूर्ण है और काफी यूनिक चीज है जो मैंने आपको उसपस्ट्रूप से बता दिया ठीक है यार वीडियो को सेयर कर दिजी लोगों तो पोचा दिजी पैसे नहीं कटेंगी काफी महत्तपूर्ण सीरीज आप सभी के लिए और विस भूगोल एक ऐसा एंसीरटी का ये निचोड़ ऐसा है जाकि परिछा में जहां से बार बार प्रश्णाते हैं यह इस्तिती उत्री गुलार्द में दो दिन होती है यह एक तो 21 मार्च औ 23 सितंबर को होती है 21 मार्च को जब होगी 21 मार्च को होती ह 21 मार्च को बसंद विशू कहते हैं सरद विशू 23 सितंबर को कहा जाता है ठीक है उत्री गुलार्द में जब आएगा 21 मार्च होगा यह आप लोग को जो ऑनलाइन क्लास की स्रीज हमने पढ़ाई है विश्ट भुगोल की स्रीज जो हमने पढ़ाई है वहाँ पर हमने डाइ पूसता है और हम कंफ्यूज है जाते हैं और कर्क संक्रांती देखते हैं इस प्रशन का उत्तर ए लगा देते हैं जो गलत है बारे घंटे का दिन बारे घंटे का रात केवल केवल जीरू डिगरी अर्था भुमत रेखा या विशूत रेखा पर ही होगा ठीक है इसलिए यह पर आप लोग भली बाती जान लीजेगा ठीक है आप इसकी स्की इंसेट कर लीजेगा ऐसा प्रशन पर इच्छा में आएगा गलती मत करिएगा अग्ला ओजोन परत अवस्थी थे ओजोन परत कहां पे हैं अभी हम लोगों ने इस प्रशन के बारे में उपर चर्चा किया ओजून एक गैस है, ओजून का है गैस है, ओजून एक गैस है, जिसका फर्मूला O3 है, तो ठीक हैं, तब जल्दी से बताईए जिकते साथी इस वीडियो को देख रहे हैं, जल्दी फटाफट कॉमेंट करिए, बताईए इसके बारे में क्या क्या चीजे हैं, दिखें, अगर ओजून की बात की, ओजून गैस की खोज, क्रिस्चिन फेटरिक इसकोन विनने किया था, ओजून की घत्यात्मक संकलपना सबसे पहले चैप मैन ने शुरू किया था, और इसकी पहली च्छाय का पता सबसे पहले कौन लगाया था, बिटेन के फोर मैन ने लगाया था, प्रश्री बताया है उन सभी के जवाब पूरी तरह से सही है श्री वालों को जवाब पूरी तरह से राइट है हम बढ़ते हैं एक और अगले प्रश्न की तरब अगला प्रश्न है बर्मुन्दा त्रिभूच अवस्तित बारवा पर इच्छा पूछा जाता है देखिए यह सिरीज हमने पढ़ाया है जितने लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं चाहिए फेस्बूक पे चाहिए यूटूब पर जल्दी यल्दी कोमेंट करें बताए जल्दी कोमेंट करें बताएं जितने लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं चलिए वर्मुन्दा बहुत ही इंपोर्टेंट है और यहां पर यह एक ऐसा विवाद बना है जो आस तक क्लियर नहीं हो पाया यह उत्तरी अट्लांटिक महासागर में है यह इस प्रश्न का सही जबाब है यहां पर वर्मुन्दा का थे बनाता है इसलिए इसको वर्मुन्दा त्रिभुज के नाम से जानते हैं अट्लांटिक महासागर के इस भाग में जहाज वाईयान के गायव होने की कई घटनाय दुर घटनाय अब तक हो चुकी है इसका बैज्ञानी का अभी तक थोस कारण पता नहीं लगाया जा सका है ठीक है अर्थात इस प्रशने का जो सही उत्तर है वो एस का राइट एंश्वर है अगला प्रशना आपके सामने कथा निसकर् इस नंबर पर आप लोग वाट्सेब करके जनका रिले सकते हैं यहां क्लास जौनपूर जनपत के सिराजहन से मेरे दौरा निसुल्क लाइब आप सभी के लिए चल लाएं दिखें यहां पर वाई मंडल में अधिकांस उस्मा प्रो चुरूप से सूर से तथा प्रत्य चु प्रत्य चुरूप से पृत्य तो से तृफ्ष्य चुट्पंद के यहां जिसलिया एकुस्मा इंसलेशन कहते हैं जिसकी वज़से वाई मंडल गर्म नहीं होता सुर्यत प्राप्त करने के बार प्रितिवी इस उस्मा को वात्ता वरार से लगातार प्रच्छेपित करती रहती है जिसी से वालमंडल गर्म होता है मतलब A और R दोनों सही है और A R की सही ब्याक्ष्या है माने इस प्रशन का उत्तर A राइट है A शही है जितनी लोगों ने इ सेयर करने के पैसे नहीं लगते मैं इसलिए कर रहा हूं कि मुझे पता यह सिरीज बहुती ब्याक्तरीन है यह महाभार स्रीज समान धन में विश्वगोल की एक ऐसी सिरीजे जिसका संबंद सिधा सिधा आपके परिच्छा से है बहुं सारे प्रशन आपके परिच्छा में ह इस बात की गरिंटी है अगला मकर संक्रांती के समय करके रेखा दोपहर के सूर का उन्तांस क्या होता है जी हाँ जल्दे ली कोमेंट करिएगा और कमेंट करने के बाद दिएगे पश्चन का जबाब दीजिएगा देखिए यहां पर ध्यान दीजिएगा यह कैसे निकालते हैं यह हो गया हमारी प्रिथिवी थोड़ा गोला कम साइस नहीं बना है और यह हो गया जीरो डिगरी और यह हो गया आपका 23 सही 1 बटा 2 डिगरी शाओ इस जो कहते हैं मकर रेखा या मकर वृत्त के नाम से जानते हैं मकर संक्राती के समर्ण मकर रेखा पर सूर की ने सिधी परती हैं कितना 23 सही 1 बटा 2 अच्पे ठीक है लेकिन पितिवी जुकी होती है तो सूर का जो 99 सकोंड होता है वो 90 में से हम घटा देंगे तो क्या हैगा 66 सही 1 बटा 2 डिगरी इस प्रशन का अंशर होगा क्या होगा 66 सही 1 बटा 2 पितिवी अपने अच्पर घूमने के साथ सूर के चारो भी अंडाकार मार्ग पर 365 दिन 6 घंटे में एक चकर पूरा करती है पितिवी के इस अंडाकार मार को भूक अच्छा कहते हैं पितिवी की गति को परिक्रमा या वारसिक गति कहते हैं पितिवी सदों अपने अक्षपर पास्चिम से पूर लट्टू के तरह घुमती रहती है जिससे पितिवी का लिख लीजेगा यह परिच्छा वाले प्रिश्ण है कि यह कितना होगा साड़े छाच्छट को लीजेगा उन्तांस का मतलब यह होता है कि जो प्रिथिवी का जुका हो तो वास्ति जुका और सूरिक के बाद जो सूर के जैसे किरण सीधी इस पर पड़ रही है यहां से 90 डिग्री कर देंगे तो यह साड़े तेई डिग्री जो है घट जाएगा मतलब ऐसे सीधा मानके देखिएगा यह पूरी 90 डिग्री थी ठीक है अब सूर यहां पर चमक रहा था तो यह कोण कितना बना सूर से कितन है अगला प्रश्ण आपके सामने संसार का सबसे आदत्तम अस्थान क्या है जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं चाहिए यूटूब पर देख रहे हैं जल्दी से फटा फट कमेंट करके दिए कि प्रश्ण का जबाब दें सभी साथी जल्दी फटा फट कमेंट करे दुएकल की परिच्छा हाल में गलती मत करेगा दुनिया का सबसे आत्तम अस्थान मासियन राम है कहाँ होगे मासियन रामिस परश्ण का सही जबाब होगा और एक बात याद रखिएगा यह मेगाले में कहां पर है यह मेगाले राजी में हैं मेखाले की सीमा कितने राजी की सीमा को असपर्ष करती है इसका जबाब कॉमेंट सेक्षिन में दीजेगा यहाँ पर जो औसट वार्षी वर्षा होती है वो कितनी होती है 11,873 यमियम प्रत ये वर्षा होती है इसके पहले चेरा पुझी थी कब 1997 तर जब जलवास वियुक्त वाई उपर उठती है तो तापमान में कमी आने दिखते से उसका संगनन होनी लगता है इस कारण बादलों का निर्मार होता है कुछ समय बाद बादलों से जलवास की मात्रा अधिक हो जाती है और वाई मंडल में सम्हाल नहीं पाती अधिक है अब देखिए 2014 से मासिन राव है 2014 से मासिन राव ठीक है किलियर हो गया सबका कॉंसर्ट किलियर या जितने लोग वीडियो को देख रहे हैं उपने शाथी मित्रों तक तो पहुचा सकते हैं या उनकी भी पैसे कटेंगे चलिए तवाजियम लोग जब आप सपोर्ट नहीं करेंगा अथ हम कैसे बेश्ट देंगे अपना बताईए ग्लोब पर दो अस्थानों की बीच की निम्तम दूरी को क्या कहते हैं कि बतेजिए इस फटापट कमेंट करके जिप्तली वीडियो को लाइब देख रहे हैं कि बतेजिए इस फटापट कमेंट करके हैं देखे बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये परिच्छा वाल है जो बार बार पूछा जाता है ठीक है देखे गलूप पर दो अस्थान की बीच की दूरी को क्या कहते हैं निउन्तम दूरी को क्या कहते हैं देखे यहां पर द्यान लीजेगा आईए इस बारे हम लोग जान लेते हैं पहले तो असपश्ट रूप से पर जो परिच्छा में सवाल आते हैं यहां पर यह जो जीरो डिग्री है इसे प्रदान मध्यान रेखा कहते हैं बिटेन के ग्रीन वीच से होकर गुजरती है इसलिए ग्रीन वीच रेखा कहते हैं पुरिवे यह पश्चमी गुलार्द की महत्पूर निर्धारन रेखा होने करण यहां ग्लोब के दो अस्थानों की दूरी नियूंतम हो जाती है ठीक है कहां यहां पर जेरो डिग्री दिस अंतर रेखा पर जबकी अंतर राष्टी तिथी रेखा 180 डिग्री है एक सो अस्ती डिगरी है पताशी तितरेखा इसी तितियों का विभाजन देखा क्याते हैं यह प्रसांत महा सेगर से होकर गुजलती है और यह आठ बार मुड़ा होगा इसमें कितनी आठ बार मुड़ा होगा यह हमने क्लास में पढ़ाया अगर आप लोगों नहीं लेनी पढ़ाया है आप लोग वहां पर जाकर देख लीजिएगा 45 उत्तरी 45 दच्छणी अच्छांस रेखा उत्तरी दच्छणी मध्यान रेखा कहलाते हैं इसलिए इस प्रश्ण का जो उत्तर है शी होगा मैं दुबारा बता दू पूरिवियों पश्चनी गोलार्द की फानों की नियुंतम दूरी होती है इसलिए हम इशेव सी प्रधान मध्यानेखा कहते हैं चलिए देखिए यह बैक्ग्राउंड जो है आपको इसी में पढ़ना होगा कि एक कॉस्चन टाइप हो चुका है ठीक है टिक चलते हैं अगला निमनिकित में से किसका सुमेल नहीं है ऐसे प्रशनाप के परिच्छों में बार बार पूछे जाते हैं देखिए अगले बड़ी बात याद है कि आज का लिए सवाल इसमें जोडा सही मिला नहीं है देखिए ब्राजील की जो धारा है धारा कोगरेंड कहते हैं तो जिन्के आपको पता है कि बहुत सारे देश ऐसे हैं जिनके यहां नौकायान चल पाती है उनके हां खाने के लिए समाध्गरी मिल पाती है उसका कारण धाराएं ही हैं और कुछ के कारण है जैसे अगर मैं आपसे पुछू कि आप लोगों ने पढ़ा होगा कि टैट्रीनिक जहाज ढूब गया तो आपको जानकर हरानी होगी टैट्रीनिक जहाज को भी ढूबने पर एक धारा का ही हाथ था उस धारा के साथ साथ एक आइसबर्ग आता है आइसबर्ग के टकराने से आपका जो टैटनिक जहाज है वो धराई साहई हुआ था तो यह अटलांटिक महासागर की धारा है सही बात जो ब्राजील की धारा है अटलांटिक महासागर की धारा है अटलांटिक महासागर को हम आंद्र महासागर भी कहते हैं यह साकार का है आंद्र महा शागर भी कहते हैं हमबोल की धारा उत्तरी प्रशांत महा सागर में है तो याद रखेगा कि हमबोल की धारा को पेरू की धारा भी कहते हैं हमबोल की धारा को क्या कहते हैं पेरू की धारा कहते हैं यह ठंडी धारा है यह दच्छड अमेरिका की पश्चमी तड के कारण के सहारे दच्छण से उत्तर दिसा में प्रवाइद होती है और ठंडी धारा है पेरू की धारा हमबोल की धारा इस धारा का संबन दच्छण पूरीवी प्रसांत मासागर्स कहां से दच्छण पूरीवी प्रसांत मासागर्स है एक बात मैं आपको धा गर्म होती है अब जिन धारा जैसे यह प्लसमा लेते हैं और जिन धारा का जन्म ध्रूंगों से होता है वो होती है ठंडी धारा यह बात याद रखेगा सीधी सी बात है जो बर्व के तरफ से हवा आएगी गर्म नहीं होगी नै और जो भुमद्रेका से जन्म लेगी वो तो स गर्म ठंडी और ठंडे के साइच आएगी तो जैसे गर्म है यहां से जो धारा जाएंगी भुमद्रेका के आसपास वह गर्म जल धारा होगी लेकिन जो ध्रूंगों से आएगी वह कैसे थंडी होगी ध्यान से दिगे क्यों कि आप अब यह बताओ आग के सामने से अगर ग भुजरोगे तो वहां पर ठंडी लगेगी यहां पर दोनों महाद यहां पर क्या पता हैं द्रू है तो द्रूंगों की तरफ से जिन धाराओं का जन्म होता है वे सबी धारा ठंडी धाराएं होती है अप वादों को छोड़ कर क्लियर हो गया और दूसरी बात याद तो वीडियो को सेर कर दिजया गल्प स्ट्रीम की धारा इसके बारे में कल हम लोगों ने पढ़ लिया था ये कई धाराओं का समू है और इसके वज़े से ये रोब के कई देशों के पतन अर्थात बंदरगा खुले रहते हैं अलगु हास की धारा हिंदमास अगर की धारा ह ये भी most important है ये परिच्छा वाले प्रश्ण है ये भी सही ये भी सही ये भी सही तो गलत कौन सा बी तो जो गलत है वही सही है क्योंकि यहां पर जो प्रश्ण पुछा गया है वो इसका उत्तर यही है क्लियर यार विडियो को शेयर कर दिजिए पैसा नहीं कटेगा आपका बार बार आपको कहा रहें लेकिन आप लोग तो मानी नहीं रहें ऐसे नहीं लगेंगे आपके बस विडियो को सेयर करें लोगों तो पोचाईए अगला लवणता की सरवाधिक मात्रा कहां पाई जाती है ये सवाल हम लोगों ने एक बार पढ़ लिया है उसी से मिलता जु लेकि यहां पर अगर ध्यान से देखा जाए तो वैसे तो है वान जील वैसे तो इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा वान जील कहां पर है तूर्की में लेकिन बिकल्प में नहीं है व्योंकि इसमें जो है लगबख 330 ग्राम प्रति 1000 ग्राम है प्रति लीटर कह सकते हैं मतलब 330 प्रतिशत लेकिन लेकिन इसके बाद अगर देखें इन विकल्प क्याधार पर तो यह मृत्त सागर होगा यह मैंने पढ़ाते हैं बताया थे क्यूंकि लगबख यहां पर 230 किसी किसी किताब में 238 ग्राम प्रति 1000 ग्राम अर्था 238 प्रतिशत यह कह सकते हैं 230 प्रतिशत यहां पर लवनता है ठीक है इसलिए इस अच्टर विकल्प के आधार पर अगर लगाएंगे तो要त्तर क्या होगा सी हम नहीं बताया तो परहाते समय हमारा सारा फोकस होता है इस बात का सही जवाब होगा अगर वाल्तिक सागर की बात करें तो यह भी लगभग 220 ग्राम है बनले 220 प्रिच्छती समझ लिजेगा ठीक है कि प्रती 1000 में है लावर्ता ग्राम प्रती 1000 ग्राम है अब हम अगर है तो आगे बढ़ा अगले प्रिश्णी की तरफ अगले कोई देसों में सघं उस्तनादवन है कि मोश्च इंपोर्टेन बहुत इनपोर्टेन पृस्ट नहीं और आईसे पृस्ट हैं और यस उसल प्रिशन आएंगे मैं उमेद करता हूं आपको ऐसे राषणों को फिस करना होगा ऐसे प्रास्टन का बहुत आप नहीं दे पाएंगे तो फिर रेज से भार भर हो और रेस के घोड़े अमेशा रेस मच्छे लगते हैं खेत्म नहीं ठीक है किलियर जलिली बड़ा बड़ कमन कर बता है कि तोल वीडियो गोला देख रहा है यह ऐसे प्रश्ण परिच्छा वाले हैं मैंने आपसे पहले वादा क्या था ऐसे प्रश्ण है परिच्छा वाले आईवरी कोष्ट केन्या जिबंबे दच्छन अफ्रिका संग ये रट लीजिएगा बले मत सेयर करिए मत लाइक करिए लेकिन ऐसे प्रस्णों को जान लिजे परिच्छा में आएगा तो क्या करना है देखे यहां पर इस प्रस्ण का उत्तर जो होगा वो है आईवरी कोष्ट देखिए इस प्रकार के जो मुस्तन करबंदी वर्था वन होते हैं जल्वाई परणेश होते हैं यह अगर हम बात करें तो यहां पे यहां पर यह हमारा जो गलोब है इस ग्लोब से यहां पर मतलब पांच डिग्री से लेकर दस डिग्री के मद्दे फैले हुए होते हैं अफ्रिका के कांगो नदी घाटी तेता गिनी तक इस प्रकार के जर्वाल आ जाते हैं इसे हम आईवरी कोष्ट के नाम से जानते हैं इस प्रशन का उत्तर ए सही जवाब है क्योंकि अगर यह पूछता तो कांगो नदी घाटी अगर ऐसे प्रशन आता लेकि लिख लीजेगा यह भी प्रशन परिच्छाम पूछ देता यह होगा कांगो नदी घाटी ऐसे वन पाये जाते हैं गीनी के तट अच्छे मैं एक सवाल आपसे पूछूँगा सभी लोग जवाब दीजेगा अगर आपने online class फिर जुड़े होंगे तो वहाँ पे मैंने आपको पढ़ाया है तो दीखें मैंने बताया था डॉक्टर हवा डॉक्टर हवा क्या है इसका जवाब आप लोग जरूर दीजेगा इसलिए उसे डॉक्टर हवा कहते हैं तो इसका कालाण आप लोग को comment section में जवाब देना है या अपने copy में लिख लीजेगा ताकि आपका notes भी बन जाए यह ऐसा notes है जो selected प्रस्ण हम आपके लिए लेकर रहे हैं ठीक है चलते हैं अंगले प्रस्ण की तरफ निमिखित में क ब्रंसघाटी होती ही क्या है चलिए आज आप लोग यह जान लेंगे कि यह ब्रंसघाटी किस मूली का नाम है ठीक है अब आई रहां से देखते हैं यह ब्रंसघाटी क्या होती है यह हो गया मतलब यह दिख रहा है कि यह अस्था नीचे धस गया इसे वो कहते हैं रिट्ट केया इसी कहते हैं रिट्ट कि वै अच्छे बात यहां पर मैं और बता दू कि जैसे गर कोई बेक्ति यहां पर था माली जी यह कोई आदमी था या आप ही थे आप चले आए नीचे अब यहां से गर आप खड़े होकर ऊपर की तरफ देखेंगे तो कैसा दिखेगा इसे कहते हैं जूठा परवत अगर नीचे से देखने पर जैसे अगर आचाना के आप खड़े थे यह जमीन धस गई तो नीचे जाद में उपर देखेगा तो परवत दिखेगा लेकिन वास्तों में परवत है नहीं इसे हम जोटा परवत क्याते हैं इसमें से जो नदी बैती है उस भारत में देखा जाए तो कौन-कौन कि जो ब्रहन से खाटी से वैती है यह दो अरब सागर में जाती है अब यह दामोदर नदी जाके मिल जाती है गंगा नदी की जो एक उपसाखा बनती है कोलकाता जिस नदी किनारे बशा है तो जाके बंगाली खाड़ी में गिरती है लेकिन यहाँ पे जो प्रशन पूछा गया है उस प्रशन का उत्तर क्या होगा बताईए आप लोग क्योंकि रेस के घोड़े हमेशा रेस में अच्छे लगते है यार वीडियो को बार बार कह रहे हैं से एर करिए पैसे नहीं लगेंगे इस से बहतर अगर यूटूब पर क चिनल को असर्क्राइब कर दीजएगा पूरी की प्र भारत की रहीन नदी कौन है कोमें शेक्शन année के जवाब दीजेगा किछीय वीडिक मरंई टीका चलिए वीडिश्थल kा इन से कौन सी नदी को जवीडिक मरंई को कहते ए बताना है जैविक मरंउस्थल को किस नदी को कहते हैं चलिए आप मैं आपको बता दू राइन नदी के बारे में थोड़ी बाते आपसे बताना चाहूंगा रिफ्ट घाटी लंबी संकरी परंतु अधिक गहरी होती है राइन नदी रिफ्ट घाटी का प्रमुको धारण है ये बसेलत था बिंजेल नगरों के बीज 230 किल राइडन नदी सबसे लंबी कौन सी ब्रंज घाटी की सबसे लंबी है ये लाल सागर की बेसिन से होते हुई जेंबजी नदी घाटी लगभग 4800 किलमेटर चेट तक फेला है डुनिया का सबसे लंबा तो ये सारी बाते आप लोग याद रखेगा इसे कोईला वाली नदी क कहते हैं ठीक है किस नदी में को इला मिलता है जब जहां पर कोईला है वहां पर हीरा भी मिलता है तो हीरे वाली नदी हो गया ठीक है कि चलिए आगे चलते हैं अगले पर्षण की तरफ क्लियर हो गया यार वीडियो को संख्याक तमवरी पढ़ने कीजिए कोई कमी है क्या पढ़ाने में जरा कॉमेंट करके बताईए डेली क्लास के लिए टेलीग्राम जोईन कर लीजिए ऐसे सिंधु आगे बताएंगे देखिए इसका एक काराड है अगला प्रस्णा आपके सामने है निमलिकित में संसार का सरवादिक बेस्त महा सागरी मार कौंसा most important प्रस्णा है यह बार बार आपके परिच्छा में पूछा जाता है जल्देवी कॉमेंट करिएगा दिएगे पृष्टन का सभी लोग देखे टेलीग्राम जब सभी लोग जोईन कर लिजेगा दुरगे सर सर्च करिएगा दुरगे शायगों से जरूर जोईन करिएगा डिस्केप्शन में लिंक है डेली क्लास के लिए टेलीग्राम जरूर जोईन करके रखिएगा दिखे यहाँ पर ठीक है बताइए सभी लोग फटापर कमेंट करेंगे बताइए अभी कुछ लोग को सेलबस तक नहीं पता है कुछ लोग ऐसे आजाते हैं कहते हैं गुमरह मत करो उनको खुद को सेलबस नहीं पता है कि नदियां, महादुई, महासागर, परवैत, पठार, महादुई, प्रमुवजलधाराएं यह पाठकरम में हैं भी सुभगोल के कहां कहां सनमोने आ जाते हैं चलिए, ध्यान से देखेगा यहां पर स्पष्ण का उत्तर क्या होगा यहां पर देखेगे, एक तरह से आप देखेंगे तो उत्तरी अट्लांटिक महासागर क्यों एक तरह उत्तरी अमेरिका महासागर के अगर पस्ची में इसके पूरब में देखा जाए तो यूरोप है और अगर इसके पस्ची में देखा जाए तो आपको उत्तरी अमेरिका महादूप मिलेगा क्या मिलता है उत्तरी अमेरिका महादूप मिलता है क्या आपने देखा अपनी दिवा के माइंड बनाईए मैप तो दोस्तरवादिक विक्सित प्रदेश मतलब यहाँ पर उत्री अमेरिका कानाडा माल लेते हैं कि कनाड़ उत्तर में ने कनाड़ सबसे रे महादीद के ऊत्तर में कनाड़ा है तो अंध यह बहुत ही महत्पूर्य बैस्त जलमार्ग है दोनों हे रूटों पर बंदरग्रा पॉतास्रय इनकी सुख्धा उपलम्द है उत्तरी अट्लांटिक महा सागर विदेशी द्यापार क संसार में सबसे ज़्यादा ब्यस्त है ठीक है किलियर हो गया किसी के मन में कोई सवाल क्योंकि यहां से आपके परिच्छा में प्रिवियस यह प्रशन आ चुका है महासागर धाराओं से जो परिच्छा दिये होंगे या पेपर पढ़े होंगे उनको पता होगा चलते हैं अग ठीक है चलिए बेतार को तार का संपर्क मोस्ट इंपर्टेंट है बेतार के तार का संपर्क प्रथिवी के धरातल को परावर्तित किया जाता है बताई जल्दी से देखे यहाँ पर ध्यान दीजिएगा बहुत ही इंपर्टेंट प्रस्ण है मैं चाहाँ तो सभी को ब्याक्या कर सकता हूं जैसे यहाँ पर मैं बैटके पढ़ा रहा हूं यहाँ पर आप घर पर बैट के आराम से पढ़ रहा है तो कैसे यहाँ तक क्लास पहुच रही है यहाँ यहाँ से पहले तो मेरे घर के टावर के पास जाती होगी फिर यह सीधा सेटलाइट पर जाती होगी फिर सेटलाइट से आप आपके घर के टावर पे पिर टावर से आपके पास आती होगी यह सारा प्रक्रिया जो है इस तरह से होती है तो यह जो आपका उपगर 뭐야 है कृतिम यही सारा काम करता है और यह उपगर justify में होता है उसी मंडल की बात कर रहा है जैसे आप रेडियो चालू करते हैं कहता है ये खबर आप साड वेप या लॉंग वेप से सुनते हैं अचानक जब धूप रहती है तो बहुत साफ लेकिन जब बारिस होती ही बादल घर जिन लगते हैं तो आपके टीवी और रेडियो का सिगनल छोड़ देता है क्यों क्योंकि जो मौसम परिवर्तन होते हैं वे सारे कहां पर होते हैं प्रोपोस्पेयर छोब मंडल में होते हैं उसको पर समताप मंड़ा इस्टेटोस्पेयर लेकिन इस प्रस्ण का जो सही भी कल्प है वो है आयन मंडल इसे हम आयनोस्पेयर कहते हैं यह कहां पर होता है यह आयन मंडल में होता है जितनी भी रेडियो तरंगे होती है चाहे मोबाइल का हो, चाहे टीवी का हो चाहे रेडियो हो चाहे आप वाइरलेस हो बने जितनी भी रेडियो तरंगे होती है पूरे दुनिया की वह आइनोस्पियर में होती है ठीक है आइनोस्पियर को हम आयन मंडल कहते हैं समझ में आया तो यहां पर इसे a-b-c-d देर्गतरंगों के परावर्तित करती है यह फ़रत रीडियो की मद्यम लगूत तरंगों ध्रातल्व पर्वतिन करती है जैसे के डीपूछ दिया जाए कि यहां पर डीपुस्च जिसमें कई पहागों बाका घ्र्वाग है यह दिर्गतरंगों के ल वीडियो सुनते थे उसमें यह आता था अगर लगू तरंग की बात की ज़िए इपरत है इपर लगू तरंग है लगू तरंग यह दो चीज़े याद रखेगा परिछा में पूस्ता है ठीक है तो यहाँ पे हम इस बात को ध्यान देना होगा मैं उमीद करता हूँ क्लियर हो गया हाई इसे दूर संचार मंडल माल लीजिए यह दूर संचार मंडल है इसका कारण भी है क्योंकि इसके कारण यह है जैसे हमारी प्रिथिवी हो गई आपको पता है कि प्रिथिवी के पास geftational force है लेकिन इसके साथ साथ एक और force काम करता जो पूरे प्रिथिवी को कबच का काम करता है और इस आइनो मंडल के बाद का जो मंडल है सूर से आने वाली जो लपटे हैं यहां तो पहुचने नहीं देता जिसके कारण आइनो मंडल में satellite को launch किया जाता है वो आगे हम लोग पढ़ाएंगे क्लास में इस पर हम और अच्छे से चर्चन करेंगे ठीक है चलिए इसकी इंसोर्ट क्लिक कर लिजेगा यह आपके सेल्बस के अधार पर क्लास चल लिए अधिकांस उसकडबंदी बागान निचले मैदानों में अस्तिरजी नहीं यह कहां पर होते हैं उसकडबंदी जो मैदान होते वो कहां होते मैं आपको इहां बता दू ग्लोब पर जो उसकडबंदी होते हैं देखिए मेरी गोला वला साही नहीं बन रहा है माना यह 0 डिग्री है यहां से 10 डिग्री उत्तर 10 डिग्री डेक्शन तो यह आपका गलत हो गया उसकडबंदी बागान समुद्ट तड़के किनारे जुंड में पाया जाते हैं ठीक है हां यह बात आपका साही है जैसे रबड वगरा हो गए ठीक है रबड जो है एक उसकडबंदी पौधा है और यह अमेजन नदी घाटी में भी है तो अमेजन बेसीन और जैयरे की बेसिन में लगभग 99% रबड मिलता है 99% रबड अमेजन बेसिन में रबड की क्रिसी के लिए उत्तम भौतिक दसाएं पाय जाती है परन्तु करमारों की कमी है सीधी सी बात है मतलब यहां पर यह भी सही है तो अगर है आपके हम देखें अमेजन और जैयरे को मिला दिया जाए अमेजन और जैयरे को अमेजन प्लस जैयरे घाटी को मिला दिया जाए तो लगभग 99% प्राक्तिक रबड होता है अकेले इंपॉर्टेंट है आपके इसका युगदान 1950 तक था लेकिन अब 2% हो गया यह पहले क्या तहीं 99% था कब 1950 तक लेकिन अब यह लगभग 2% हो गया वर्तमान में वर्तमान में 20 का 90% भाग दच्छिडपूर एसिया से प्राप्त होता है कहां कहां थाइलेंड से अब अगर अब पूछा जाए तो थाइलेंड इंडोनेशिया प्लस मलेशिया कितना 90% प्राक्तिक रबड इसे कहते हैं कि दच्छिडपूर एसिया अर्थात क्या होगा दच्छिडपूर एसिया समझ मैं आप लोग को यह सारे काम को अच्छी तरह से पढ़ लिजेगा ठीक चलिए दूसरी बाद दच्छिडपूर एसिया में रबड उत्पादन ब्रिद्ध की कारण क्या क्या है आपको पता है यहाँ पर एक सवाल मैं आपको बता दू कि यहां से अचानक रबड यहां कैसे पहुचा इसका उत्तर भी है पले में भी बता दू इसका उत्तर भी है अप कहेंगे सर यहाँ कैसे ट्रांसफर हुआ क्या कारण यहां पर यहां पर क्या हुगा सस्ते स्रमिग मिले भूमी सस्ती थी अनकूल मिट्टी थी समुद्री परिभान के सुपदा थी अनकूल भगोली पसितियां थी जिस कारण यहां से अमेजन जारे घाटी से ट्रांफ़र होकर थाइलेंड इंडोनेसिया मलेशिया चल रख सकते हैं, हम चलते हैं अगले प्रश्णी की तरब, हमारे भी याँ खराब हो और मेरे आख में सबसे आदा पेन हो रहा है, फिर भी मैं पढ़ा रहा हूँ, लगातार मेरी क्लासे जो रही है, आप लोग की जो ऑनलीं क्लासे वहाँ भी मैंने पढ़ा है, यहाँ भी मुद्र के किनारे उस कड़बंदी जलवाई आपको मिल जाए, यह बागान वहाँ पर भारत में भी प्रकिती रवड़ पाये जाते हैं, अगला सवाल आपके सामने है, यहाँ पर किवलकुल मिलान करना है, चलिए, मैं भी आपको मिलान करने में काफी मदद कर देता हूँ, क्यारा कैनिफोर्निया की जो धारा है, वो कैसी धारा है, जो कैनिफोर्निया, बताईए, जल्जदी कमेंट करें, बताईएगा, कैनिफोर्निया, देखिए, कैनिफोर्निया, उस कड़बंदी, अमेरिका महाँ देप के पस्चिम है यह, उसके बाद पस्चिमी आस्ट्रेलि यह क्या है यहां पर यहां पर है यहां पर सीट बंगलादेश कैसा है अब बताएए यह उस्ट मरुभू में यह तरस्ट है साइबिया साइबिया किया होगा इसके बारे मैं आपको पताती किया है जल्वायू प्रकार हो इसके बारे मोर्स बता देखिये आगर भूमत सागरी की बात करें घ्यान समझेगा घ्यांस समझने का प्रयाश करिए गा जो खुमद सागर है यह यूरोप और अफ्रीका महाद्रीप को लग करता जैसे कि मैं यहां पर आपको दिखाऊ हूं जहां से अगर आप लोग समझेंगे तो कि मेरी बात आप अच्छे तरीके सब को समझ में आएगी कि ऐसे महाद्रीफ है थोड़ा सा गड़वड़ी हो गया बनाने में मैं इसको अच्छे से बनाने का प्रयाश्ट कर रहा हूं कि आप कि एक में टुके कभी है मैं बनाने का प्रयाश्ट कर रहा हूं आपके लिए जगा कम पड़ रहा है न यह कि पता कि हम अफ्रीका बना रहा हूं कि प्याद ते रही कि कि यह के अपका अफ्रीका ठीए यहादीब हो गया तो यह महादीब हो गया तो ये यह य्यूरॉप हो गया देखें यह यह evident है यह यहाद मदेशागर हैår इनी इस प्रकार के जलवाई में जैतून संत्रे का सब्स ज्यादा होता है इस प्रकार भुमत सागर के जो ततवर्ती च्छत्र है भुमत सागर के दच्छड किनारे तैसोतराज अमेरिका, कैनिफोर्निया इन सभी दच्छड अफ्रिका, केप टाउन, अस्टलिया ये सब ऐसे च्छत्रों में पाये जाते है मतलब भुमद सागरी जो च्छत्र है यहाँ पे खटे फल, रसदार फल मिलते हैं कैसे फल? रसदार फल और जो रसदार फल होंगे तो वहाँ से क्या बनेगा? खूब सारी बीयर बनेगी खूब सारा सराब बनेगा यह आप लोग समझ रहे हैं न? जहाँ खटे फल मिलेंगे बीयर बनेगा, खूब क्या बनेगा, सराब बनेगा तो यह चीज़े आप लोग जानते रहेगा जिसके में साफ नहीं दिख रहा है वो यहाँ पे तीन डाट बिंडू पर क्लिक करेंगे वीडियो की क्वाल्टी बढ़ा लेंगे चाहिए फेस्बुक पे, चाहिए यूटूब पर जहां भी दिख रहा हो ठीक है, या आपका इंटरनेट स्लो होगा तभी, इसकी इंसाट क्लिक कर लीजेगा मैं थोड़ा तेजी से पढ़ाऊंगा ब्रहजवार का बात था यह हमने कल की सिरीज में पढ़ाया था देखिए, जैसे यहाँ पे आपका हो गया सन सन के साथ यहाँ पर हो गया आपका आर्थ अब मून की दसाएं अगर चंद्रमा यहाँ और चंद्रमा यहाँ है मतलब यह मून हो गया आपका मतलब या तो यह कंडीशन हो या तो यह कंडीशन हो मतलब जब सूर पित्वी और चंद्रमा सलल रेखा में हो तब दिर्ग जवार आता है यह हमने पढ़ाया है यह हमने आपको पूरी तरह से पढ़ाया है सूप चंद्रमा और जब समकोर पर होते हैं तब यहाँ पर लगू जवार आते हैं यहाँ पर लगू जवार आते हैं इसलिए इस प्रश्ण का उत्तर जो है वो ए है यह हमने आप सभी को पढ़ाया था कल की स्रीज में हम डाइग्राम बना कर बताये थे लेकिन अगर मैं देखो यहां पर कि सूर्य हो गया यह आपकी प्रिथिवी हो गई चंद्रमा यहां है चंद्रमा यह तो यहां है यह तो यह इस्तिती है यह तो यह इस्तिती है तब लगुज़ार होगा तब क्या होगा लगुज़ार होगा यह बात पूरी तरह से याद रखिएगा इससे बहतर अगर कहीं किसी चैनल पर वार का बस एक उमीद है आपका सेलेक्सान आपका चयान चलिए इसकी इंसोट कर लीजेगा अगला एक थोड़ा सा घुमाओदार प्रश्ण है और ये बड़ा हुई प्रश्ण है वर्स नए उनई सो ठांबे में नियोनिड उलका द्रिष्टी थी ये क्या था आपने सुना होगा तारा टूटते हैं तो लोग मनोती मानते हैं हमान मेरा ग Self मिल या मनोती पूर अजयं सरकाई नौकरी आईसा नहिं अगर सूर को खोखला कर दिया जाए तो इसमें 13 लाख प्रिथवियां समा सकती है सूर एक तारा है अगर तारे का एक टोकड़ा तूटेगा तो प्रिथवी से कई हजार गुना बढ़ा रहेगा प्रिथवी तूटेगा ने तो धस जाएगा गायब हो जाएगा आनलाइन क्लास या नोट्स के लिए इस नंबर पर आप वाट्सेप कर सकते हैं आपको सारी जानकारी मिल जाएगी घर बैठे यहां क्लास जोनपुर जनपत के सिराजेहिं से आप सभी के लिए निसुल्क लाइब चल लएए दिखें यहां पर इस बारे में हम लोग बात करते हैं और इस बारे में जानते हैं इस प्रस्ने का उत्तर क्या होगा तूला तारा मंडल में घटने वाली घटना जी नहीं एक परिघटना जो त्यापिस वर्सों में एक बार घटती है सही बात ठीक है एक परिगटना इसमें टिमपल ट्यूटल नामक धोम के तो जुड़ा है सही बात ये तूटे तारों की परिगटना ये भी सही बात है मतलब ये रात में तूटे हुए तारे की भाथ ही दिखते हैं लेकिन ये वास्तों में थोस आगासी पदार्थ हैं जो पित्वी के वायो मंडल में प्रवेस करतने से घास्तन कारण जणने लगते हैं और चम्कीला प्रकास निकलता है कभी-कभी ये टुकडे उलका पात के रूप में पित्वी पर गिरते हैं जिसमें लोहा और निकेल जैसे भारी पदार्थ की पधानता होती है इसलिए इस प्रश्ण का जो उत्तर होगा वह डी होगा डी इस प्रश्ण का सही और राइट एंश्वर है इसमें पूछा इदर क्या मिलता है तो लोहा और निकेल लोहा प्लस निकेल इक दब रट लीजिएगा लोहा को फेरस कहते हैं ईगर परिच्छा माज़ा फेरस प्लस निकेल तो लगा दिजे का तोनों एक ही है क्यों लोहा को ही फेरस कहते हैं ठीक है यह बात जानते रहीएगा यार इतनी कम संख्या है आप लोग वीडियो को नहीं सेयर कर रहे हैं यार लोगों तो पूचाएए चाहिसे फेश्बुक पे चाहिए यूटूब पो तुरंद शेयर करिए पैसा नहीं कटेगा आपका अच्छी चीजी लोगों तो पूचाएए अगर आपका आत्मा संतुष फड़ाबल करें वह कौन से मेरी निश्राल क्लास आप लोग देखिए कि हमने पढ़ाया है वह कौन से ग्रह है जिनके पास पर इंग नहीं पूच्छा नहीं है को नेचरल से ट्रेलइट नहीं है तो दोनों ग्रह हैं वह रटने वाले प्रस्ण हैंजों परिच्छा में सिधे सीधे पूछे जाते हैं यह अच्छा च्छार क मिल जएगा अगर आप NCRT पढ़ रहे होंगे तो Class 6 में है Lesson 1 Lesson 1 में आपको मिल लाएगा ये ठीक है ये पूरी NCRT में है लेकिन आपने कभी NCRT पढ़ा ही नहीं है जितना से पढ़ा है मैंने पूरा NCRT में है काउन सा जल सायो जी यूरोप को अफ्रिका से अलग करता है यूरोप को अफ्रिका से अलग करता है सायो जी की बात क्या ठीक है वैसे भुमद सागर भी होता अगर सागर पुछता इसका उत्तर भुमद सागर होता लेकिन यहाँ पे जल संधी पूछा असें को मतलब क्या होता है जल सन्धी याद रखिएगा मुश्ट इंपॉर्टेण इसका नाम सबस्टार इसलिए इसका उत्तर होगा जिर पर इस पर हालेंड का अधिकार है कि इससे वास जलसंदियर हम वास यह जिप्रानिटा रोगा इसका उत्तर पहले दी होगा आईए अब हम और आगे बात करते हैं अगर अगर वासपरेज जलसंदी कहते हैं तो ये वासपरेज जो है ये काला सागर एवं मरमरा सागर को जोड़ती है ये लिख लिजेगा ये काला सागर प्लस मरमरा सागर लिग लीजेगा मरमरा सागर को जोडती है यह तुर्की में है यह कहाँ पर है तुर्की में है अगर हम डोपर की बात करें कि डोवर जनसंदी डोवर जनसंदी किसको जोडती है यह फ्रांस एंग्लेंड के बीच है इंग्लेंड की बीच है इन्वर्ण रूस अमेरिका की बीच है रूस रूस अमेरिका के बीच है हमने पहले बताएगर इस से वहतर कोई पढ़ा दे अलास्का अलास्का प्रांद के बीच है ठीक है अब किसी को कोई दिक्कत हो तो बताईए अगर वास देखिए वास जल संधी यहां देखिए वासा परेश से एक वास भी होता है वास जल संधी भी होता है आप लोग ने अगर कभी पढ़ाओ का निशूज मत रही कि मैं यहाप पर बता दे रहा हूं लेकिन जल्दी किताब हम नहीं मिलता यह आस्ट्रेलिया है उन्हें तस्मानिया की बीचे यह है आस्ट्रेलिया वर इसलिए पढ़ा देने क्योंकि हो सकता आप कंफ्यूजन आपके मन में आ जाए इस तस्मानिया ध्यान से देखिएगा मैं दोनों बातों को कर दिया कि यह रट लिजेगा मतलब यह वास यह दोनों अलग है यह अलग अलग एक नहीं वासा परेश काला सागर मरमा सागर तुर्की में जो है ठीक है लेकिन जो वास चलसंदी आस्ट्रेलिया और तस्मानिया की बीच में है ठीक है यह बताए कितने लोग को समझ में आ कितने लोग ऐसे हैं जितने लोग को यह सिरीज समझ में आगी जो मैं पढ़ा रहा हूं कि अगर आपको समझ में आ रही है तब तो बताइए अरे वेरिंग में साप साप लिखा है यारे वेरिंग में है रूस व अमेरिका अमेरिका के अलास्का प्रांथ अलास्का प्रांथ साप साप लिखा है ठीक है सबको समझ ना या मैंना उद्देश यह कि चारों विकल क्योंकि परिच्छा में इससे बाहर ना आए जितना मैं पढ़ा हूँ उतना परिच्छा में आए यह मेरा पहला और अंतिम टार्गिट है इसकी इस सॉर्क लीजिएगा क्योंकि इन पॉर्टेंड है Fellah गला विशव का सबसे थंदा स्थान दुनिया का सबसे ठंदा और दुनिया का सबसे गर्म क्या होगा मैं या दोनों पूछव हूँ आपसे सबसे आढ़ से का सबसे गर्मस्था maior है अल अजिधिया अल कि अ जी जिया कहा पर है लीबिया में लीबिया इसे लिखा जाएगा क्या लीबिया साथ लीबिया इसे लिखा जाएगा लीबिया मिला लीजेगा लीबिया कहा पर है यह अफ्रिका महादुप में है अफ्रिका महादुप में है अफ्रिका महादुप में है अफ्रिका महादुप म हैं दुनिया का सबसे गर्म स्थान और ठंडा क्या होगा बताइए मैंने गर्म दो बता दिया ठंडा बताइए कि हमारा उद्देश हमारा टार्गेट आपका सेलेक्शन आपका चैन है यार इसूल क्लास हम लेकर आते हैं हम चाहते हैं कि आप लोग पढ़ें और सेलेक्शन के नजदीक पूचें देखिए रैटिंग पर बज़ जाईए यार कॉंसर्ट पर जाईए अच्छा बर्खो यांस देखिए एक कॉमेंट आया है कि अब अजीजिया लीबिया नहीं रहा है अब ये उत्तर अमेरिका का डेथ वैली आ गया है चलिए देख लीजेगा आप लोग भी नोट्स बना लीजेगा सभी लोग देखिए मैं यह पर बताद रहा हूं कि यह टैंगा तुल जलवायू में यह जो वर्खो यांस करें यह साइबेरिया नामाकस्तान पर लगभग इसका टाप मान अलग लग मिलता है यह लगभग है आपका सबसे ठंडा क्या है सियाचीन यह भारत का सबसे ठंडा है भारत का सबसे ठंडा क्या है सियाचीन कि रट आ अगर भारत का पूछ दिया जाए तो क्या लगाएंगे सियाचीन भारत का सबसे ठंडा स्थान सियाचीन है जो जम्हू सिकागो का सम्मन्द किस भारती से है जो आज भी अमेरिका और भारत के लिए युवाओं के लिए प्रेडा स्रोथ है मैंने चार विगल्वी व्याक्षा में जरूर चाहता हूं कर दूँ ताकि आप और अच्छे से जान सकें भारत का सियाचीन भारत का सियाचीन कि चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ कि अंत्रिश्यान कि मैगलन किस तरक के ग्रह पर भेजा गया था मंगल सनी ब्रस्पती जल्ली बताई चली बताई फड़ा पर कमेंट करके यार आप लोग बताई क्लास समझ में आ रही है यह कोई दिक्कत कोई समस्या कोई सवाल हो तो जरू पूछेगा डेली टाइम पर लाइब आईए अपने दस साथियों को बताईए वरना सिरीश को बंद कर देंगे हम अगर आपको नहीं ल यहां पर जीवन की भी कयास लगा जा रहे हैं इसे लाल ग्रह कहते हैं अ कि आरेन अक्सरेट का दिक्ता करण यह लाल होता है प्रितिवी क्यालों एक मात्र ऐसा ग्रह है जिस पर जीवन की सम्होना लगाए जाती है और यह अत्यां जीरल हैं कि जो वाई मंडले बिर्यल है और इसके दो उफग्रहाय है फोबोस और डीमोस फोबोस वर डीमोस उफग्रह पृदीवी के पास एक है चंद्रमा तो यह किस ने भेजा था उयससे नासा ने भेजा था रोवर तो यह स्पिट यान कि मंगल की महत्पूर्ण खोज के लिए भेजा गया था इसके अलावा क्या क्या भेजा गया है रोवर भेजा गया है और क्या भेजा गया है इस प्रिट यान भेजा गया है लिखना चाहिए लिख लीजेगा किसके लिए भेजा गया है मंगल ग्रह के लिए ठिक चलिए आगे निक्स उलम्पिया हाँ सबसे उच्छा परवद भी है लेकि एक दिन में 30 प्रेशन पढ़ेंगे आज का 800 प्रेशन आपके सामने है किसमें प्रिथिवी के अलावा अन्य जीवन की संभावना है क्योंकि वहां का परियावरा जीवन के लिए बहुत अन्कूल है बदाएए देखिये यहां पर इसका उत्तर मंगल गरा भी हम लोगे उपर बात किया यहां पर भी जीवन की संभावना है यहां प्रिथिवी के तरह रिदू पदलते हैं पितिदी की तरह दूरी पर जुका भी है इस सता पर लाल ग्रह कहते हैं इसके दो ग्रह हैं फोबोस और डिमोश हैं यह मंगल से सूर की जो दूरी है वो बाइस दस में लो साथ नो करून किलो मीटर है इसका जो विश्वत रेखी ब्यास है वो 671 किलो मीटर है ठीक मंगल का अगर देखें तो यह जो ब्यास है यह 671 कीमी है ब्यास किसका मंगल का ठीक यह बात आपकी परिछा में पूछ सकता है ठीक यार आप लोग इतना बहतर पढ़ाने पर सपोर्ट नहीं करेंगे तो मुझे मजबूरन क्लास बंद करनी पढ़ेगी तो कि इतनी महनत आपके लिए किया जाता है लगाता डेडर घंटे तकी क्लास चिल्ला चिल्ला के पढ़ाना अपना जितना ग्यान है मैं सोचता है आप सरी को दे दू लेकिन फिर भी आप लोग कौन सा देसांतर प्रधान या मुत्तर के साथ गलोब पर ब्रेहत बृत्ते का निर्मार करता है यह थोड़े से टेकनिकल प्रेस्टन है जहाँ पर आप लोग को दिक्कत हो सकता है नियुन्तम जो था वो यहाँ पर यह था ऊपर हम लोगों ने पढ़ लिया था यह 180 डिग्री जो है यह अधिक्तम है इसे अंताराश्टीत की ठिरेखा भी कहते हैं इसे ब्रेहत बृत्यका निर्मार होता है है कि ब्रिफ्ण बृत्त अरे डिरले दिशांतर को प्रधान्या मुध्थर कहते हैं और यह जिरों अच्छांस रहखा है है अधिके अच्छांस होता तब सैंसे क्या कहते हैं कौुमेंट करके बताइएगा जिरों डिक दिशांस याद रखेगा ये भी एक ब्रेहत बृत है जिसे हम कहते हैं विशुवत रेखा या भूमध रेखा ये दोनों बाते आप लोग याद रखेगा इसे भी ब्रेहत बृत कहते हैं या ब्रेहत बृत कहलाता है ठीक अगली क्लास से केवल हम लाइब पढ़ाएंगे बाद में वीडियो नहीं देख पाएंगे ठीक है तो इसलिए आप लोग प्रयाज करेंगा लाइब आके पढ़ने का क्योंकि अगर आप लोग की संख्या कम रहती तीनी मेहनत पिया जाता है लेकिन आप लोग चलिए आज का आखरी सावाल है यहां पर देश है किसकी अधीन है कमेंट करके बताईए इसे के साथ आज की सिसन को में लोग समाप्त करते हैं आलेंग क्लास या नोट्स के समद्ध मगर आपको कोई जानकरी चीए तो ई-learning बिद्रगेश के आफिस के नंबर पर आप जानकरी ले सकते हैं समपूर क्लास नोट्स आपको यहां से उपलब्द हो जाएगा यहां क्लास जनपूर जनपत से आप सभी के लिए निसुलक लाइट चलती है मेरे द्वारा और आप सभी लोग टेलीग्राम पर दुर्गेश सर्च करके सभी क्लास की लिंक आपको यहां से मिल जाएगी साथ में नोट्स भी मिल जाएगी ठीक है अब बताइए यहां पर सभी लोग ध्यान से दिखेगा सरकारी नोकरी कर नीत क्लास को आप पढ़िए उन उन पढ़िए कि इसका उत्तर पर 18 मिए इसको अच्छे से बताऊंगा काफी लंबा यह प्रशन जाएगा जो आस्ट्रेलिया इस आशिया का किसमस दुईप कर अस्ट्रेलिया का दिखार है तो मोस्ट इंपörटेन ग्रिन दूइपर ही अगर पूछ लिया जाए कि फेरे दूइपर किसका दिकार है तो डेन्मार का है फ्रांस का अगर फ्रांस का पूछ लिया जाए तो क्या बताएंगी सांता कुरूच या मार्टिनी जल्दी से बताईएगा जल्दी से दिखेगा अगर फ्रांस का पूछेगा तो फ्रांस का क्या है शांता कुरूच है फ्रांता कुरूच के अलावा गुलाडी लोग, फ्रेंच पॉलिनेसिया, फ्रेंच गुएना, रिपु इनियन, नुकेंडी डोनिया, सेंड पिरे, मिकिलोन, इस पर फ्रांस का अधिकार है मार्ती निक, इस्पेन का अधिकार मार्ती निक पर भी है मार्ती निक क्या नवा, वोवेट दुईप है वोवेट दूइपर इसका दिकार है पीतर पीतर फस्ट दूइपर इस्पेन का दिकार है कि की नाइडा डूइपर है लिखना चाहिए लिख लीजेगा कि की नाइडा लैंड पर भी इस्पेन का दिकार है तो यह जरू लिखेगा अचाब फ्रांस का भी लिख लिख लिजे भी या कुछ लोग करें से फ्रांस का लिखवा देजिए फ्रांस में क्या है मिकिलोन है सेंड पियरे है न्यूके लिडोनिया है फ्रेंच गुएना है फ्रेंच पोलीनेसिया है गुलाडी लोप है तो यहाँ पर हमने आपको असपश्ट कर दिया तो यहाँ पर आज की जो क्लास थी कि वह असपश्ट रूप से मैंने बता दिया हुआ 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 है ठीक है तो आप लोग इस वीडियो को सेर जरू करिएगा डेन्मार पर किसका दिकार मोस्ट पूछा जाता है ग्री लेंड और फेरोदी पर डेन्मार का दिकार मोस्ट पूचाई है अगर ऐसी क्लास आपको लग रहा है कि नहीं मिलेगा यूट्यूब पर तो अच्छे लोगों को बताईए लोगों तक नहीं तो फिर मुझे लेफ्ट लेना पड़ेगा क्योंकि मुझे लेफ्ट करने पड़े ये क्लास क्योंकि तिनी महनस आपके लिए कोश्चन बैंक तयार होती है NCRT को निचोड़ना पड़ता है और उसकी ब्याक्थ्या पाली जो मेरा तयार है पहले से ही और त्यूकि मेरा ऑप्सिनल सब्जेक्ट राया है विट्टिकत उप्यस्ची के लिए तिसलिए मुझे जोग्रॉफी में दिक्कत नहीं होती लेकिन आपको दिक्कत ना हो ये ऐस से सेलेक्टेट प्रस्ने जो परिच्छा में बार-बार पूछे जाते हैं और मेरा उद्देश यही है कि आपको सफलता अधिलाईज है आपको नौकरी के लिए हमें मेहनत करने चाहिए तो आप भी अपना बह्त दीजेगा तब तक में एक छोटा सा सवाल आपसे पूशता चलूँगा कि पूछे आपसे भारत की सबसे मीठे पानी की जिल कहां पर है और जोग जर्प्रपात का और एक नाम क्या है जोग जर्प्रपात का एक अन्य नाम क्या है इसका जबाब ठीक है आप लोग वीडियो को शेयर करिएगा ज्यादा ज्यादा लोगों तो बताईएगा क्योंकि अगर संख्याप के अच्छी रहेगी तो ठीक है बी कांटीनियू वर्ना जैहिंद जैभारत बाई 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 बेस्ट आफ लख जैहिंद जैभारत यह कोश्चिन बैंक से ज्यादा महत्यपूर्ण इसकी ब्याक्ख्या होती पता है बहुत सरे लोग यूट्यूब पर पढ़ाते हैं कि और कुछ प्रस्न का उत्तर बताते चले जाते हैं तो उत्तर ज्यादा माने नहीं रखता है उसकी ब्याक्ख्या माने रखती है और जिसके जोग जल्प्रपात का नाम का और किस नदी पर बना है वैसे आगे आप लोगों मिलेगा जैन जै भारत